स्वागत एक पर फिर से आप सभी वीवर्स का आज के इस वीडियो में हम लोग BCSL013 Computer Basics and PC Software BCA के Assignment 2020-21 के Section 4 को discuss करने वाले हैं जो कि आपका Excel पे based है 16 marks का question है और बहुत ही आसान है कुछ basic formula का use करते हुए आपको ये sheet त्यार करनी है तो आपको इसमें क्या कह रहा है आपको जो problem दी गई है पहले तो आप उस problem को समझ लीजे Create a worksheet Excel में जो आपकी file होती है उसको उम लोग workbook बोलते हैं और उस उस workbook में जितनी भी sheets होती है उनको उम लोग work sheet बोलते हैं तो यहां पर जो work sheet की बात कर रहा है देखे हमें यहां पर एक work sheet क्रीट करनी है जो उनकी year की income होती है और जो वो tax pay करते हैं और जितने भी उनके expenses होते हैं और लास्टली जो उनकी saving होती है ठीक है as given below जैसा कि आपको दिया गया है फिर type in levels आपको work sheet में एक level बना लेना है year, income, expenses, tax वगयरा यह जो आपको दिये गए वो सब आपको level बना लेने है ठीक है अब कुछ condition दी गई है जिसके according आपको चीजे calculate करनी है तो जो आपको you are required to calculate tax देखे इंकम तो आपको initial income तो दे दी गई 2014 की जो income थी वो आपको दे दी गई है और 2014 से लेके 2019 तक का data आपको त्यार करना है ठीक है अच्छा तो आपको जो इतना तो पता चल गया कि जो आपको tax calculate करना है वो 20% होगा yearly income का ठीक है तो यहाँ पर जैसे एक लाग भी से जार है ठीक है उसका 20% निकाल लेंगे ठीक अच्छा यह भी समझना गया फिर जो expense है जो आपका expense है वो 30% of yearly income है ठीक है तो जो उनके expenses है वो जितनी भी इनकी income हो रही है उसका 30% आप निकाल लेंगे ठीक है अब बात आती सेविंग की तो सेविंग आप चला गया है ना और कुछ आपके expenses हुए उसमें खर्च हो गया तो उन दोनों को हम yearly income में से माइनस कर देंगे ठीक है अच्छा अब एक condition और देदी अब आप कहेंगे यह 2014 की तो दे दी लेकिन 15 16 बाकी years की तो दी ने गई तो उसके लिए भी उन्होंने एक statement दे दिया है ठी ठीक है and next year's income और जो उनके next year की income होगी यानि कि 2015 की जो income होगी या अगले जो years आएंगे उनकी जो income होगी वो 10% more than the previous year होगी समझके यानि कि अगर 2014 की income 1,20,000 है तो 2015 की जो income होगी वो 1,20,000 में 10% और add कर दीजेगा ठीक है तो वो income आजाएगी ठीक है इस तरीके से आपको य sheet calculate करनी है और फिर finally आपको total income भी निकालनी है ठीक है total उनका tax भी निकालना है expense भी निकालना है ठीक है और total saving निकालनी है तो इतना काम करना है तो पहले तो हम आपको worksheet create करना दिखा देते हैं कैसे worksheet बनाई जाएगी ठीक है फिर कैसे उसमें formula apply करेंगे वो देखते हैं ठीक है देखे सीरेल लंबर तो लिखे हुए उससे आपका कोई मतलब नहीं है है ना year आप बर लीजे जैसा कि ABCDE ने दिखाया गया आप ऐसे ही आप बर लीजे तो यहां पर सबसे पहला term आगे आपका year ठीक है फिर आगे आपका income और फिर आगे आपका tax और फिर आगे आपका expenses ठी ठीक है यह आपका इतना data तैयार हो गया अब यहां पर आपको 2014 से लिखना है तो देखिए एक तरीका तो यह है कि आप एक बरें और फिल सीरीज में जाए ठीक है उससे कर सकते नहीं तो आप यहां पर कम से कम दो बर लीजे यहां पर आपने दो बर लीजे आप इन दोनों क करना है तो हमने यहां पर 2019 तक कर लिया ठीक है अब यहां पर income कितनी है वन लैट टॉन्टी थाउजट अब इसी फॉर्मेट में लिखना चाहे तो आप यहां से इसी फॉर्मेट में लिख सकते हैं कॉमा करके यह ना देखिए इस तरीके से बन गया अब आप यहां पर बॉ बॉल्डर लगा सकते हैं एक एक्स्ट्रा कर लिए जो आपको लास्ट में आपको जरूत पढ़ने वाली है तो यहां पर ऑल बॉल्डर पर क्लिक कर लिए तो यह आपका बॉल्डर भी लग जाएगा ठीक है अब यहां पर आपको टेक्स कैलकुलेट करना है ठीक है तो लेक्स पे करना पड़ रहा है ठीक है वो कितना करना पड़ रहा है कि 20 परसेंट ओफ एरली इंकम तीक है तो यानिकी एक लाग बीस जार का 20 परसेंट निकाल लिए तो देखिए कोई भी फॉर्मुला एप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको एक्कोल साइन यूज करना प्रेस करेंगे तो आप उसी सेल में आ जाएंगे तो आप बीटू ऐसे लिक सकते हैं या फिर आप मैनौल भी टू लिखें फिर आपको कितना करना है 20% करना है तो आप इंटू का साइन लगाए और या तो 20 के साथ परसेंट लगा लें या डिवाइड़ भाई उन्डिट क जो है वो आपका 30% of yearly income है अब अब इसका क्या करेंगे फिर वही सेम तरीका आप एककोल का sign लगाएंगे और B2 वाली cell select करेंगे और इंटू करेंगे और आपकी वार कितना करेंगे 30 अब यहां पर चाहे तो डिवाइडर भाई 100 करके भी दिखा देते हैं आपको यह भी कर सकते हैं तो 36,000 आपका expenses हो गए फिर अब आपको यहां पर saving करने हैं तो अभी हम कोई formula वैसे नहीं अप्लाई करते हैं आपको यहां प्लस माइनस का यूज करके कर ले रहे हैं तो आपको जो saving निकलेगी वह equal sign लगाएंगे और अपनी इसे माइनस कर लिजे देखा अब क्या करें ब्रैक्ट लगा लें और ये वाली इसलक कर लें और प्लस का यानि कि 2014 में जो आपकी income हुई थी 120,000 जिसमें आपको 24,000 tax देना पड़ गया था और 36,000 आपके expenses थे तो आपकी जो saving हुई वो आपकी 60,000 की हुई तीक है ये तो ये बात हुई अब अब देखिए अब जो आपको next year के लिए जो income आपकी होगी वो आपकी income कितनी होगी वो 10% more than the previous year यानि कि अब आपको इसका 10% निकालना है और साथी साथ उसको उसके साथ जोड़ लेना है ठीक है एक तो ये होता है कि जैसे माल लिशाम यहाँ पर आपको अभी temporary निकाल के बता देते हैं कि आपने क्या करा equals to करा इसको करा और into करा और 10% निकाला तो ये आ गया ठीक है यानि कि एक लाग बीस हजार ये थी आपकी previous income ठीक है और बारा हजार इस बार और बढ़ जाएगी आपकी फिर आप क्या करेंगे equals to करेंगे इसको select करेंगे फिर plus का sign लगाएंगे इसको करेंगे ठीक है तब जाके आपका एक लाग बत्तिस हजार 2015 के लिए income होगी ठीक है अच्छा ये अब आप माली से हमें कोई sell extra नहीं यूज करनी तब क्या करेंगे ठीक है तो उस case में हमें क्या करना पड़ेगा हम 10% निकालना है ना मैं किसी चीज का तो 10% का मतलब होता है 10 बटे 100 10 बटे 100 का मतलब होता है 0.1 ठीक है 0.10 बोले या 0.1 बोले यानि कि उस 0.1 को हमें add कराना है ठीक है तो अब आपने क्या करा पहले उसको एक लाग बीस जार दे को आपको इसको समझा देते हैं आपको क्या करना है यहाँ पर मान लिजे आपका था एक हजार रुपे ठीक है अब एक हजार का अगर मान लिजे आप 10% निकालते है ठीक है 10% निकालते है तो आपका 100 रुपे आएगा फिर आप क्या करेंगे इसमें इसको add कराएंगे ठीके तब आप जाते हैं आपका 11 होगा और आप वही काम क्या कर रहे हैं आप आखिर कर क्या रहे हैं आप यही तो कर रहे हैं कि पहले आप क्या कर रहे हैं यह आपकी रही मान लीजे 1000 ठीके फिर यहाँ पर आपने क्या निका divided by 100 ये करके आपने निकाला सब्स ठीक है और उसके बाद आपने क्या किया उसके बाद आपने जो किया है वो ये किया है कि इसके बाद आपने क्या किया यहाँ पर आपने 1000 जो आपकी income थी ठीक है उसमें आपने क्या add किया ये जो आई 100 रपे तो अगर आप इसमें देखें तो आपने क्या करा है 1000 को कॉमन ले लें तो अगर हम यहां पर 1000 को बाहर लिख लेते हैं सपोज हमने 1000 को बाहर लिख लिए तो आपका यहां पर क्या बचेगा वफ और यहां पर क्या बचेगा 10 अपर 100 को हम लोग 0.1 लिख सकते हैं तो यह आखिर क्या हो रहा है 1.1 हो जाएगा यानि कि जो आपका फॉर्मूला बन के आ रहा है वो आपका 1000 इंटू 1.1 ठीक है देखे सीधा सा तरीका है अगर कोई चीज एड हो रही है कितने परसेंट जो एड हो रही है उसको 1 में उतना एड करा दो ठीक है 10 परसेंट के रहा था तो 10 अपॉन 100 का मतलब हो गया 0.1 तो 1.1 हो जाएगी फिर उ कैसे करेंगे तो यहां पर आपको कुछ नहीं करना यहां पर सिंपल्स आपको करना क्या है एक को लगाना है ठीक है देखे एक लाग 32 आ रही थी और अगर एक लाग 32 आ ऐसे आ जाती तो समली बिल्कुल सही है आपने क्या करा यह वाली सेल बीटू को लिया इंटू किया 1.10 जीरो कहें चाह कुछ भी कहलें कोई फरक नहीं पढ़ता और एंटर कर दीजिए तो यह कि कितना आ गया एक लाग 32 आ गी वही तो आ रहा था सेम तो बस यही तरीका होता है कि आपको कैसे उसको सौल करना है ठीक है अच्छा अब सेम प्रोसेस यही रहेगी इसमें यही का दीकर लें लें देखें, यह आगया अब सबको एक साथ भी समेक करके कंट्रोल कर सकते हैं यह तरीका हो गया, है ना? यह सिंपल सा तरीका यह है कि आप क्या करें यह ऐसे करके ड्रैक करना है ठीक है तब भी आ जाєएगा या फिर आप एक साथ तीनों को स्लैक करना है और यहां से लेके यहां तक ड्रैक कर लें तो एक साथ आपका आ जाएगा ठीक है अच्छा फिर अब देखिए यहां पर जब ड्रैक करेंगे तो एक लाग 32,000 का 10% निकाल के देगा ठीक है एक लाग 45,200 आ गई है ना वही सेम काम जब आप इस तरह से ड्रैक करेंगे तो इस पर आ जाएगा फिर यही सेम काम इस पर करेंगे तो यह आ जाएगा फिर यही सेम काम इस पर करेंगे तो यह आ जाएगा ठीक है तो हमें अलग लग करने की क्या जरूरत है हम एक साथ ना कर लें हमने मान लिजे यहां पर इतना एपलाई कर दिया था ठीक है अब हम क्या करें सि तो इस तरीके से ये पूरी की पूरी sheet calculate हो जाएगी, अब यहाँ पर हम लोग जो हमें data दिया गया था कि हमें क्या-क्या calculate करना था, वो हम देख लेते हैं, देखें, यहाँ पर total income आपको calculate करनी थी, यह देखें, total income आपको निकालनी थी, total tax निकालना था, total expense निकालना था, total saving निकालनी थी, तो चाहें तो हम लोग एक cell और extra बढ़ा के, यहाँ पर लिख लें, यहाँ पर लिख लेते हैं हम लोग, total income, total, अगर उसी cell में लिखना चाहते हैं, तो alt के साथ enter कर लीजे, ठीक है, total income, फिर total tax, ठीक है, फिर यहाँ पर total expenses, ठीक है, फिर यहाँ पर आपकी हो जाएगी, total saving, ठीक है, इस तरीके से कर लीजे, इसको भी चाहे तो border में कर लीजे, है ना, ठीक लगेगा, इसको अटा देते हैं, यह तो सिर्फ सम्झाने के लिए आपको बताया था, यह चीज़ होगी, ठीक है, इनको bold कर लेते हैं, center पर लेते हैं, थोड़ा ठीक लगेगा, है ना, चली, यह हो गया, अब यहाँ पर simple से काम क्या करना है, इन सब को जोड़ना है, ठीक है, एक तो सबसे गटिया तरीका यह होता है, कि आप यहाँ पर जाएं, इस पर click करें, फिर plus का sign लगाएं, इस पर click करें, फिर plus का sign लग लें, और यहाँ पर जाके auto sum पर click कर दें, simple सा तरीका, ठीक है, इस तरीकी से यह निकलाता है, नहीं तो, नहीं तो आप क्या कर सकते हैं, manual लिके equals to sum sum, फिर, यहाँ से लेके, यहाँ तक select करके लाएं, enter करें, ठीक है, एक यह तरीका हो गया, एक तीसरा तरीका जो shortcut है, sum आ लिया, ठीक है, यानि कि total income आपकी 9,25,873 रुपे 20 पैसे होई थी, ठीक है, और आपने tax कितना pay किया है, 1,85,174 रुपे 24 पैसे, ठीक है, और आपके जो expenses हुए हैं, ठीक है, आपके जो expenses हुए हैं, वो 2,77,671 रुपे 96 पैसे हुए हैं, ठीक है, और आपकी 2014 से 2019 के बाद, जो आपकी saving होई है वो होई है 4,62,936 रुपीज 60 पैसे ठीक है इस तरीके से आपकी sheet calculate होती है अच्छा, अब हम यहाँ पर जो आप सो कह रहे थे यह तो एक simple सा तरीका होगी आपने लगा लिया, यहाँ पर हम क्या कर रहे थे कि आपने से B2 minus C2 प्लस D2 कर रहा है बस आपको यहाँ पर क्या करना था equals to लगाते है आप ठीक है, आप B2 select कर लेते ठीक है, minus कर लेते फिर यहाँ पर चाहते तो आप sum लगा सकते थे ठीक है, इनको और इनको select कर लेते और bracket लगा जेते ठीक है, तब भी आपको यहाँ अंसर आया था अब इसी को drag कर लें क्योंगी यहाँ पर बाकी में formula वह आला नहीं apply हुआ है, फिर same आपका देखिए अभी भी यहाँ पर 4, 6, 2, 9, 3, 6 आ रहा है, वही same amount, ठीक है तो वही आप यहाँ पर drag करके यहाँ तक ले आई है, ठीक है अब देखिए, सब पर वही formula एपलाई हो गया हो गया, sum बला तो यह तरीका है आप, है ना formula एपलाई करके भी आप use कर सकते है तो इस तरीकी से आपकी sheet तैयार हो जाती है देखिए question पर फिर से गौर कर लीजे आपको क्या करना था, एक work sheet create करनी थी for yearly income, tax, expenses and saving के लिए ठीक है, जो आपको detail दी गई है फिर label बना ली है, हमने year, income, tax, यह सब label बना ली है ठीक है, अच्छा फिर देखिए हमसे कहा गया था कि जो tax है वो आपका 20% है yearly income का हमने 20% yearly income का tax निकाल लिया, ठीक है, फिर जो हमारे expense थे, वो 30% of yearly income थे, तो हमने उसका 30% भी निकाल लिया, expenses ठीक है, फिर हमसे जो कह रहा है कि जो saving है हमारी तो saving तो जाहर जिवात है, वो बताता ना बताता, तब भी हमें करना पड़ता, तो जो हमारी yearly income हो रही थी, उसमें से हम tax और expenses को minus कर देंगे, तो हमारा saving आ जाएगी, ठीक है, फिर इतने से हमारी information पूरी नहीं होती थी, तो क्योंकि हमें एक ही year का तो पता चल पता ऐसे, लेकिन उसने ये भी statement दे रखा था कि जो next year की जो income होगी, ठीक है, वो क्या होगी, वो 10% more than the previous year होगी, यानि कि जो भी आपका previous year में income होगी, next year की जो income होगी, वो 10% जादा होगी, तो हमने क्या किया, हमने उसी के according 10% हर साल बढ़ाते चले गए, फिर उसी के according हमने tax, expenses, savings, ये सब calculate करते चले गए, ठीक है, और फिर final हम से कहा रहा था, कि आप total हमारा income, total tax, total expense, ठीक है, ये सारी चीज़ी भी calculate कर लीजे, है ना, देखी total income हमें लगा नी थी, total tax निकालना था, ठीक है, total expense निकालना था, total saving, तो ये हमारी चीज हो गई, कि ये हमारी total income हो गई, ये हमारा total tax हो गया, ये हमारा total expense हो गया, और ये हमारी total saving हो गई, 2014 से लेकि 19 तक की, ठीक है, कितना क्या खर्च हुआ, कितना tax पे करने के बाद हमारी final saving ये आ गई, तो इस तरीके से आप seat त्यार कर सकते हैं, I think आपको एक-एक statement clear हो गए होंगे, अगर आपको फिर भी कोई doubt है, तो आप हमें comment box में लिख सकते हैं, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो इसे like करें, share करें, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है, तो इसे subscribe करें, और हाँ, bell icon पर click करना ना भूले, ताकि आपको next video की notification सबसे पहले मिल सके, thank you.